दोस्तों, अगर हम इस PPF account में हर महीने एक हज़ार रुपये डालेंगे तो 15 साल बाद इस अकाउंट का बैलेंस तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये हो जाएंगे और अगर हम 25 साल तक रुक जाते हैं तो फिर इसमें 8 लाख रुपए हो जाएंगे। इसी तरह अगर हम हर महीने दस हज़ार रुपये जमा करेंगे तो फिर 25 साल बाद हमें 80 लाख रुपए मिलेंगे।
दोस्तों, PPF account में हम जितना ज़्यादा दिनों के लिए पैसे को रखेंगे उतनी ही बड़ी रकम मिलेगी और यहाँ पर आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस डिपॉजिट स्कीम में सरकार की गारंटी होती है। आइए हम आपको PPF calculator में दिखाते हैं कि पीपीएफ स्कीम में पैसे कैसे बढ़ते हैं। दोस्तों, पीपीएफ स्कीम में आपको साल भर में कम से कम पाँच सौ रुपये जमा करना होता है और ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ लाख रुपए जमा कर सकते हैं। अब ये पैसा चाहे आप एक बार में जमा करें या फिर मंथली भी जमा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप Monthly Deposit का नियम बना लेंगे तो अच्छा रहेगा, इससे ज़्यादा बचत हो जाती है। वैसे हम आपको जो कैलकुलेटर दिखाने जा रहे हैं उसमें मंथली और ईयरली दोनों डिपॉजिट का हिसाब हो जाता है। तो हमने आपके लिए एक एक्सेल PPF calculator तैयार किया है। इसमें आपको सिर्फ अमाउंट भरना है और उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि पैसा कितने साल में कितना बढ़ जाएगा।
लेकिन दोस्तों, यहाँ पर हम आपको एक बात और बता देते हैं कि पीपीएफ के किसी भी कैलकुलेटर से आपको एक एस्टिमेट मिलेगा, एग्जैक्ट Maturity अमाउंट का पता नहीं चलता है। अब आप ये, आपको ये तो पता ही होगा कि पीपीएफ का इंटरेस्ट रेट चेंज होता रहता है, इसलिए अगर रेट बदल जाएगा तो PPF account से मिलने वाला इंटरेस्ट भी बदल जाएगा। और इसीलिए दोस्तों, हम पक्का नहीं बता सकते हैं कि कब कितना पैसा मिलेगा, लेकिन इस कैलकुलेटर से आपको एक अंदाज़ा मिल जाता है। आप मोटा-मोटा समझ सकते हैं कि कितना पैसा पाने के लिए आपको हर महीने कितना जमा करना है या फिर कितने साल तक जमा करना है। वैसे दोस्तों, भले ही पीपीएफ का इंटरेस्ट रेट बदलता रहता है, लेकिन हर हाल में ये bank के फिक्स्ड डिपॉजिट से करीब एक परसेंट ज़्यादा ही रहता है, यानी ये ज़्यादा फायदेमंद है। आइए कैलकुलेट करके देखते हैं।
तो इस कैलकुलेटर में आपको सबसे पहले इंटरेस्ट रेट बताना है। हमने अभी का रेट इसमें पहले से ही भर दिया है, ये 7.1% है। अगर आगे रेट बदल जाता है तो आप इसे चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद हमें ये बताना है कि हम मंथली पैसा जमा करने वाले हैं या फिर ईयरली। जैसा भी आपका प्लान हो उसे यहाँ चूज़ कर लीजिए। और आखिर में हमें अपना अमाउंट बताना है। जैसे ही हम अमाउंट भरेंगे तुरंत हमारे सामने ईयर एंड बैलेंस आ जाएगा। जैसे अगर हम हर महीने एक हज़ार रुपये भरेंगे तो पंद्रह साल बाद हमें तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। इसी तरह हम दो हज़ार, पाँच हज़ार और साढ़े बारह हज़ार के डिपॉजिट के हिसाब से अपने पैसे की ग्रोथ को देख सकते हैं। PPF account को आप पंद्रह साल के बाद भी कंटिन्यू रख सकते हैं, इसलिए हमारा कैलकुलेटर पंद्रह साल के बाद का बैलेंस भी बताता है।
आप यहाँ पर 40 साल तक अपने अकाउंट के बैलेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आप हर महीने इस अकाउंट में साढ़े बारह हज़ार रुपये जमा करते हैं तो सेवन पॉइंट वन परसेंट के रेट के हिसाब से 40 साल बाद आपको करीब तीन करोड़ बीस लाख रुपए मिलेंगे और ये सब पूरी तरह से टैक्स फ्री होगा।
दोस्तों, एक बार फिर से हम आपको बता देते हैं कि आप इस अकाउंट में किसी फाइनेंशियल ईयर में ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ लाख रुपए तक ही जमा कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप एक छोटी सी बात का ख्याल रखेंगे तो दूसरों से ज़्यादा कमाई कर सकते हैं। आइए हम आपको ये, ये सीक्रेट भी बताते हैं। दोस्तों, आमतौर पर लोग PPF account में पैसे जमा करते समय तारीख का ख्याल नहीं रखते, लेकिन अगर आप पैसा जमा करने की तारीख का ध्यान रखेंगे तो आपको बाकी लोगों से ज़्यादा कमाई होगी। दोस्तों, दरअसल पीपीएफ का नियम है कि अगर आप किसी महीने की पाँच तारीख तक पैसे जमा कर देते हैं तो फिर आपको उस पैसे पर उसी महीने से ब्याज मिलने लगेगा। लेकिन अगर पाँच तारीख निकल जाती है तो फिर ब्याज अगले महीने से मिलेगा, मतलब एक महीने के ब्याज का नुकसान हो जाएगा। ये नुकसान धीरे-धीरे कितना बड़ा हो सकता है, इसके लिए भी हमने एक कैलकुलेटर बनाया है।
हमने PPF account के सालाना बैलेंस की टेबल बनाई है। इसमें पहला कॉलम उन लोगों के डिपॉजिट के लिए है जो पाँच तारीख के बाद पैसे जमा करते हैं और दूसरा कॉलम उन लोगों के लिए है जो पाँच तारीख तक पैसे जमा कर देते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों कि पहले साल से ही फ़र्क दिखने लगता है। इस तरह अगर हम हर महीने पाँच हज़ार रुपये जमा करते हैं तो पंद्रह साल बाद ये फ़र्क नौ हज़ार रुपये का हो जाएगा। इसलिए अगर आप ज़्यादा कमाई करना चाहते हैं तो पाँच तारीख का ध्यान ज़रूर रखें। PPF account के बारे में एक बात का और ख्याल रखें, इसके इंटरेस्ट का पेमेंट हर फाइनेंशियल ईयर के अंत में किया जाता है। आपको पता ही होगा कि financial year normal calendar year से अलग होता है। फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल से शुरू होता है और अगले साल इकतीस मार्च को खत्म हो जाता है। PPF account का ब्याज भी हर साल इकतीस मार्च को ही दिया जाता है। साल में एक बार ही इंटरेस्ट का पेमेंट होने की वजह से यहाँ पर एनुअल कंपाउंडिंग होती है। मतलब इकतीस मार्च को जब ब्याज का पैसा आपके खाते में आ जाएगा तभी उस पैसे पर भी ब्याज मिलना शुरू होगा। फिक्स्ड डिपॉजिट में हर तीन महीने में ब्याज दिया जाता है, इसलिए वहाँ तीन महीने बाद ही ब्याज के ऊपर ब्याज मिलने लगता है। लेकिन फिर भी पीपीएफ ज़्यादा फायदेमंद होता है क्योंकि इसका रेट काफ़ी ज़्यादा होता है।
PPF account की Maturity में भी 31 मार्च का इम्पोर्टेंस होता है। वैसे तो PPF account 15 साल में मैच्योर होता है, लेकिन आपको अपने पैसे के लिए 15 साल से ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि इस अकाउंट में ब्याज 31 मार्च को दिया जाता है और उसी के बाद अकाउंट मैच्योर होगा। मतलब ये कि आप चाहे अकाउंट जब भी खुलवाएं, वो 15 साल पूरे होने के बाद 31 मार्च को ही मैच्योर होगा।
Maturity के बाद आप अपने अकाउंट को पाँच पाँच साल के ब्लॉक में आगे बढ़ा सकते हैं। इस तरह से आप चाहें जितनी बार अकाउंट को एक्सटेंड कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं कि आप इस कैलकुलेटर को कैसे यूज़ कर सकते हैं। हमने इस कैलकुलेटर को गूगल स्प्रेडशीट में पब्लिश किया है और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप इस लिंक पर टैप करेंगे तो आपके सामने ये कैलकुलेटर खुल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि 7.1% की रेट से पैसे किस तरह बढ़ेगा। हमने सैंपल के तौर पर छः अमाउंट को सामने रखकर उनका बैलेंस बताया है। अगर आप इनमें से कोई अमाउंट जमा करने के लिए सोच रहे हैं तो फिर आपको कुछ नहीं करना है, आप यहाँ उसे देख सकते हैं। लेकिन अगर अपना अमाउंट भरना चाहते हैं या फिर पीपीएफ का नया इंटरेस्ट रेट डालना चाहते हैं तो फिर इसके लिए इस फाइल को कॉपी या डाउनलोड करना होगा, क्योंकि अभी ये फाइल व्यू ओनली है, मतलब आप इसमें एडिट नहीं कर सकते हैं। इस कैलकुलेटर में अपना इनपुट डालने के लिए आपको या तो इसकी कॉपी सेव करनी होगी या फिर इसे अपने सिस्टम पर डाउनलोड करना होगा। अपने गूगल ड्राइव में सेव करने के लिए आप फाइल मेन्यू पर टैप कीजिए। उसके बाद आपके सामने मेक अ कॉपी का ऑप्शन आएगा। उस पर टैप करने पर आपको सामने अपनी कॉपी का नाम देने का ऑप्शन आता है, उसे देकर मेक अ कॉपी पर टैप कर दीजिए। इसके साथ ही आपके अपने गूगल ड्राइव में इस कैलकुलेटर की कॉपी सेव हो जाएगी और आप कभी भी इसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने पीसी में इस कैलकुलेटर की कॉपी डाउनलोड करना चाहते हैं तो फिर से फाइल मेन्यू पर टैप कीजिए। नीचे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा। जब उस पर टैप करेंगे तो फिर आपके सामने अलग-अलग तरह के फाइल फॉर्मेट में डाउनलोड करने का ऑप्शन होगा। इसमें से आप सबसे पहला वाला यानी एक्सेल शीट का ऑप्शन चूज़ कर लीजिए। इसके साथ ही कैलकुलेटर की फाइल आपके सिस्टम में डाउनलोड हो जाएगी। अब आप इसे कभी भी यूज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों, ये था PPF account का Maturity calculator और उसका कैलकुलेशन। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।